हेलो फैप्स लवर्स मैं हूं निकल और आप देख रहे हैं ओ फैप्स जहां आपको देश दुनियों और ब्रह्मान के कुछ अजीबों गरी तत्यों के बारे में पता चलता है तो आईए सुरू करते हैं हमारे घर में या हमारे आसपास नजर आने वाले चुवों में क्या क्या दिल्चस्ट बाते हो सकती हैं क्या कभी आपने हैं अगर नहीं सोचा है तो आज हम अपनी इस वीडियो में अंत्रिक्स तक पहुंच जाने वाले चुवों के बारे में जानने वाले हैं कुछ रोचक औ तीन दिन तक पानी में तेर सकता है, तीन मिनट तक पानी के नीचे सांस रुख सकता है और टॉलेट में फ्लस होने पर भी जिन्दा बच सकता है। चूहों को अच्छे से दिखाए नहीं देता है लेकिन इनके सूंगने और चखने की सकती कमाल की होती है। ये चूहे मानने की दबा का स्वात के वल थोड़ा सा चक्कर ही हमेशा के लिए याद रख सकते हैं। चूहा उन जानवरों में से है जिने अंत्रिक्ष में सबसे पहले भेजा गया था। अंत्रिक्ष में सबसे पहला चूहा फ्रांस ने 1961 में भेजा था। इंगलिस में चूहे को माउस कहा जाता है लेकिन माउस सब्द एक संस्कृत सब्द मस्स से आया है जिसका अर्थ होता है चोर। आपको यह है जानकर हैरानी होगी की चूहों के गुड़ा होने की कती इतनी तेज है कि वे महज 18 महिनों में दो लाग से ज़्यादा वंसस पैदा कर सकते हैं। राजिस्थान के बीकानेर में एक दुसान के नाम की जगा है जहां करणी माता का मंदिर है इस मंदिर में 20 हजार से ज़्यादा चूहे रहते हैं यहां लोग पूजा करने आते हैं और इन चूहों को खिलाते पलाते हैं। उननिस्वी सताब्दी में लंदन में रेट बेटिंग नाम का खेल बहुत प्रिसित था। इसमें सैकड़ों चूहों के पीछे उन्हें मारने के लिए इंसान या कुटों को लगा दिया जाता था। चूहा अगर 50 फीट यानी 5 मंजला इमारा से भी कुझ जाए तो भी उसको चोट नहीं लगेगी। चूहों में एक खास बात ये होती है कि ये समुंदर का पानी भी बिना किसी परिसानी के पी सकते हैं। हमें यह जिखाया जाता है कि उट बिना पानी के सबसे ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकता है। लेकिन नहीं चूहा बिना पानी के उट से पी ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकता है। वाइरल बुखार से लेकर प्लेक तक लगभग ऐसी ही 35 बीमारियों के लिए चुहे जिम्मेदार हैं एक चुहे का दिल औसतन एक मिनट में 632 बार धलकता है जबकि मनुस्यों का दिल केवल एक मिनट में 60-100 बार ही धलकता है दोस्तों अगर आपको ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बैल आइकन को भी दवा लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो उसको नोटिक्रिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए